गुड मॉर्निंग आईज आज अब 20 दिसंबर 2019 से करेंट अफेर्स के जितने मी इंपर्टन कोशन मनते हैं हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं आज का पहला एंपर्टन कोशन है हाल में गुवा मुक्ति दिवश कम मनाया गया इसका सही आणसर आप्स नमबर D 19 दिसंबर गुवा का मुक्ति दिवश प्रति वर्स 19 दिसंबर को मना जाता है 1961 में इसी तारिक को गुवा को सेना के आपरेशन और विस्तारित सुतंत्रता आत्तो रंगी बाद पूर्तगाली प्रभुत्त से मुक्त करा दिया गया था या दुनुग भारती ससस्त बलो के इस मरण उस्सों में मना जाता है जिरोंने गुवा को पूर्तगाली सासन से अजादी दिलाने में मदद की थी चले यह आपको गुवा के बारे में आते हैं गुवा का गठन तीस में 1987 गुवा था मुर्तमान मुक्र मत्रियं स्री प्रमोश्रावंत जो की आपको इमेज में दिखाज दे रहें गौवनर है सत्पाल मलिक, कैपिलल है पंजी, फर्स्ट यह में ध्यानत बंदोत कर स्टेटरी की बात करें तो भगवान महावीर सैंक्चुरी और मोलम नेशनल पार्क है वह से सटेटरी राज की बाल में आते हैं महालास्टा यह नौर्थ में, इस्ट और साउथ में कर्णाट का, वेस्ट में अराबियन सी चलिए आपको मैप में दिखाते हैं होगा, यह मैप में होगा चलते हैं कोशन नमबर 2 की तरफ हाली में तुत्तिय भारत अमेरिका मंत्री अस्त्रिय टू प्लस टू वार्था कहां युद्ध हुई इसका सही आंसर है, आप्शन नमबर D, वासिंग्टन डीसी दूसरा इंडो युएस मिनिस्ट्रियल 2 प्लस टू समवाद 18 दिसम्रदर निसको वासिंग्टन डीसी में आवजुद किया गया भारते पच्छा प्रति नितित्व विदेश मंत्री के मंत्री युज जरसंकर और रच्छा मंत्री राजनाशिंग्टन ने किया और अमेरिका पच्छ के सचिव माइक पॉंपी और रच्छा सचिव मार्क जीमेल ने किया चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं यह आपको इमेज में दिखाए दे रहे हैं भारत के रच्छा मंत्री राजनाशिंग्टन युज जरसंकर विदेश मंत्री अगले कोशन के जाने से पर लेगर यह वीडियो आपको पसंद आरी हो तो लाइक और शेयर जरू कर दे किया इसका सही आंसर है आपस नमबर C चाइना दुनिया के सबसे बड़े प्रकाशक के रूप में रिपोर्ट में चीन सबसे उपर आये और लेखों के शभी वहिश्विक प्रकाशनों का 20.67% हिसे परसंट हिसे दारी चीन का ही है US National Science Foundation ने यहां बताया कि भारत विज्ञान और इंजिनिंग लेखों का दुनिया का 13 सबसे बड़ा प्रकाशक बन गया है इसने 1.35 लाग से अधिक विज्ञानिक पत्र प्रकाशक की है चलिए अब आपको चाइना के बार में आते हैं चाइना के कैप्टल है बीजिंग, प्रेशिडेंट है जी जिन्पिंग, करंसी है रेंबिन भी, नैशनल डे की बात के तो एक अक्टूबर, हाइस्ट मॉंटेन है, माउंट आवरेस्ट, अब भी हैस बैंड्स इन चाइना सिंस 2009 वर्ल्टस लाजबी सब्सक्याब झस्बट, आपको उर्ल्टस आपको मैप में दिखाते हैं चाइना Q witch no 4, में अर्ली में गी इ जंता क्लिमिक कहा लंच कीया गया, इसका सही आप्स में, और से sph oll उर सी राजस्थान रास्थान के मुख्य मंत्री अशो कहलोत ने 18 दिसमर दोरन इसको जैपूर के मालवी नगर में वालमी की बस्ती में पहला जन्ता क्लिनिक का उदगाटन किया मुख्य मंत्री ने राज्ज के बजट के दोरन या जन्ता क्लिनिकों की गोशना की थी चले अब आपको राजस्थान के बार में आते हैं राजस्थान के गठन एक नॉम्बर उनीस सो चपन कुगा था वरत्मान मुक्रमत्री इस्री अशो केलोथ जो कि आपको इमेज में दिखाए दे रहे हैं चले आपको मैप में दिखाते हैं राजस्थान यह है मैप में राजस्थान कोशन नॉम्बर फाइव हाली में किसकी कविता ने द्वार उनीस साहित अकादमी प्रुसकार जीता है इसका सही आंसर आपस नॉम्बर टी अहल आप दबब हाली में डाक्टर नंद की सुराचारे स्री निलभा एक खांडेर कर स्री कुमार मनीश अर्विन की कविताओं ने द्वार उनीस साहित अकादमी प्रुसकार जीता है चले चलते हैं कोशन नॉम्बर 6 की तरफ हाली में किस कंपणी ने पहला भारत बॉन्ड एटी अफ लॉंच किया इसका सही आंसर है आपस नॉम्बर डी एडलवाइश एडलवाइस एसेट मनेश्मेंट कंपणी ने देश में कार्परेट बॉंड एक्चेंज ट्रेंड़ेट फंड पहला भारत बॉंड एटी अफचारी किया बॉंड इशु बी दिसमर उन्टवरन इसको बंद हो जाएगा निविशक निउन्तम यूनिट अकार के साथ एक्चेंज ट्रेड़ेट फंड की सदस्थ सित्या लेशकते हैं चलिए देचलते हैं कोशो नमबर सेवन की तरफ हाली में विश्व अरभी भासा दिवश कम मनाया गया इसका सही अंसर आपस नमबर A 18 दिसमर विश्व अरभी भासा दिवश हर साल 18 दिसमर को मनायाता है यहाद इन सयंक्त राष्ट की बहुँ भाशावादा और सांस्कृतिक विवित्ता का जच्न मनाने का लक्ष रखता है इस दिन का उश्व पेरिस फ्रांस में युनिस को मुख्याले में आज़ुद किया जाता है थीमे द्वार उनिसका Arabic Language and Artificial Intelligence थीमे एक बार और अप नोट कर लें Arabic Language and Artificial Intelligence चलिए चलते हैं आपको फ्रांस के बारे मारते हैं फ्रांस की कैप्टल अप पेरिस पिस्टेंट है इमानुवल मैकरोन जो कि आपको इमेज में दिखाए दे रहे हैं करंसी की बात कर तो यूरो नैशनल जे चौदा जुलाई है हाईस्ट मौंटेन है मौंट ब्लेंग लाइस्ट लेक है बार गेट नैशनल गेम की बात कर तो फुटबॉल फुलावर आयरिस एनिमल गैलिक रोश्टर एफफल टावर की बात कर थो जो कि पेरिस में है तीन सो मीटर उचा है पार्लेमेंट नेम की बात के तो National Assembly चलिए आपको मैप में दिखाते हैं France यह है मैप में France Question No.8 निमले कितमे से किसे हाली में अंग्रेजी का साहित अकाडमी सम्मान द्वार अनुनिस दिया जाने की घोशना की गई है इसका सही आंसर आपसा No.A शशी थरूर सशी थरूर को अंग्रेजी भासा के साहित अकाडमी स्पुरुषकार द्वार अनुनिस के खिताब के लिए चुना गया है उन्ने याप पुरुषकार उनके वारा ब्रिटिस काल पर लिखी गई An Era of Darkness के लिए दिया जा रहा है या पुस्तक वर्ष 12.16 में रिलिज होई थी ब्रिटिन में पुस्तक Inglourious Empire What the British did to India के नाम से प्रकासित की गई है हिंदी का साहित अकाडमी बात करें तो साहित अकाडमी सम्मान की बात करें तो नंदी की सोर आचारी को उनके कविता संग्रा छेलते हुई अपनों को के लिए दे जाने की कोश्णा की गई है चलिए अब आपको इमेज में दिखाते हैं या आपको इमेज में दिखा जा रहे हैं यह शर्शी धरूर चलते हैं कोश्ण नमर 9 की तरफ ग्रियम मंत्रिया मिश्चा ने ग्रियम मंत्रियम मिश्चा ने या देश का सबसे भाववग होगा द्वारका सेक्टर 20 में 200 एकर में फैलाया पार्क दिल्ली का तूरिस्ट स्पार्ट बनेगा इस पर करीब 524 ुपे खर्श किये जाएंगे चलिए चलते हैं कोश्ण नमर 10 की तरफ विकास बैंक ने किस देश को उर्जा दच्छता निवेश में विस्तार के लिए 200 मिलियन टॉलर का रिड़ जारे किया इसका सही आंसर है अपसर नमबर C, इंडिया ACI विकास बैंक ने भारत ते इसको उर्चात चितानिवेश में विस्थार के लिए 200 मिलियन डॉलर का रिर जाड़े किया इससे भारत में क्रिशी हावाशी संस्थागोत भोगताओं को लाब मिलेगा इसके अलावा ADB के प्रशाषन में सच प्रादोगी की कोश से 46 मिलियन अमेर्की डॉलर का वित्थ पोसण उपलप्त कराए जाएगा ADB की बैंक की बात कहें तो ADB बैंक का हैड़कोटर है मनीला में मनीला जो की फिलिप्फिन्स में है कोशन नमर 11 प्रधान मंत्री मोधी द्वारा लिखित किस पुस्तक का हाली में ब्रेल संस्क्रन लाँच किया गया इसका सही आंसर आप्स नमर C एक्जाम वारियर प्रधार मंत्री मोधी द्वारा लिखित एक्जाम वारियर पुस्तक का हाली में ब्रेल संस्क्रन लॉंच किया गया सामाजिक नियायों वादिकार्ता, मंत्री थावर्चंद गैलोद द्वारा, प्रधान मंत्री नर्द मोदी द्वारा लिखित पुस्तिक, पुस्तक एक्जाम वारियर्स के ब्रेज संस्क्रण का विमोचन किया गया नेतरीन पाठको के लाप के लिए पुस्तक में सभी तश्वीरों को विश्तित रुप से पेश किया गया है ब्रेज संस्क्रण से देश के लाखो नेतरीन चात्रों को पेढ़ना और मांसिक सक्ती प्राप्ती होगी या संस्क्रण लाइस्थान नेतरीन कल्यान द्वारा तयार किया गया है चलिए चलतें कोशन नंबर टोल की तरफ कोशन नंबर टोल हाली में कहां द्वार निस माल और सेवाकर यानि कि जिस्टी परिसेदा आजुद की गई हाली में न्यूदेल्ली में माल और सेवाकर यानि कि जिस्टी परिसेदा आजुद की गई इस लटेरी के लिए नहीं दर मार्च 22 सप्रवावी होगे जीस्टी की बात के तो जीस्टी डे एक जुलाई को मनाए जाता है चलिए चलते हैं कोशन नमबर 13 की तरफ हाली में ICC द्वारा द्वार निस का सर्फ्स्रेस्ट मैला क्रिकेटर और ओडियाई क्लाड़ी का प्रुस्कार किस नहीं जीता है इसका सही अंसर आपस नमबर B एलिसे पेरी एलिसे पेरी को द्वार निस की महिला सर्फ्स्रेस्ट क्रिकेटर और एक दिवसे की लाड़े के रोप में नामित किया गया है या गोशना दुनिया की गवर्णनग बॉणडी इंटरनेशन और क्रिकेट कांसरिंग द्वारा की गई चलिए अब आपको इमेज में दिखाते हैं या आपको इमेज में दिखाए दे रही है ये हैं एलिसे पेरी चलिए चलते हैं कोशन नमबर 14 की दरफ हाली में किसकी आदम कथाने द्वार उनिस साहित अकाडमिक प्रोसकार जीता है इसका सही आपको इमेज में दिखाते हैं ये हैं डाक्टर विजया चलते हैं कोशन नमबर 15 की दरफ हाली में किस राज ने जल सात्ती कारिकरम शुरू किया इसका सही आपको इमेज में दिखाए दे रहें गवर्नर की बात का तो प्रोफेशर गणेशी लाल कैप्टर बुमनेश्वर फस्ट ये महरे कृष्णा महताब फस्ट गवर्नर सर्जाओन अस्ट अनमपाग लोग सबसीट 21 राज सबसीट 10 टोटल लिस्टिक है 30 लाजे स्ट लडे की बात का तो चिलका है स्टेट ट्रिये पीपल फ्लावर अशोका अनिमले सामबर स्टेट बड़े इंडियन रोलर क्लासिकल डैंस की बात का तो उरिशी नेशनल पार के चिलका वाइड लाइफ नंदा कानन और जुलाजिकल डैम से हीरा कुन मंदिरा में रिवर्स से ब्रामड़ी भारगवी उरिशा से सते अषरा राचिक बार में यते हैं मन्द प्रदेश वेश्ट में आंध प्रदेश साउथ में वेश्ट बंगाल है नोर्थ-יצ्ट में जार खंड है नोर्थ में चलिए आपको मैप में दिखाते हैं उडिशा यह मैं अपमें उडिशा चलिए चलते हैं आज के स्टैटिक जी के कोश्टन की तरफ साइंक तव विश्व कुस्ती यू ड़ू ड़ू की अस्थाबना कप की गई थी इसका सही आंसर आपसर नंबर ए उनिश्व बारा चलते हैं आंसर आफ एस्टेडे कोश्टन की तरफ हाली में किस खिलाडी ने माइंड मास्टर नामा का अपने आत्म कता जा रही की इसका सही आंसर था आपसर नंबर भी विश्व नाथनानंद चलिए चलते हैं कोश्टन आफ देडे की तरफ हाली मिद किस भारती गिद्वाज ने ODI मैच में दूसरी बार है ट्रिक लिया इस कांसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है ऐसे डेली कर्णेट अफेर्स के वीडियो के लिए आप अपने चैनल PK Smart City को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक और सेर जरू करें थेंक यू